विदेशों के मार्केट की तर्ज पर विकसित हुआ INDORE का छप्पन बाजार में अब अनलॉक-2 में धीरे धीरे अपनी रौनक पर लौट रहा है। वहीं शासन से मिली अनुमतियों के बाद छप्पन दुकान के व्यापारियों ने आने वाले सभी ग्राहकों के लिए कुछ सुरक्षा के कड़े नियम तय कर दिए हैं, जिसके तहत बाजार में प्रवेश के पूर्व सुरक्षा के कुछ उपकरणों से होकर ही ग्राहकों को प्रवेश करना होगा। दरअसल स्मार्ट सिटी प्रोजेक्ट के तहत जनवरी माह से छप्पन दिन का लक्ष्य बनाकर INDORE के छप्पन दुकान बाजार को बंद कर इसे विकसित करने का काम शुरू किया गया था, जिसके बाद दिन रात चले इस मार्केट के कायाकल्प के कार्य के चलते यह मार्केट छप्पनवें दिन भव्यता के साथ शुरू हुआ था। लेकिन कोरोना काल के कारण केवल 48 घंटों में ही इस मार्केट को दोबारा बंद कर दिया गया था। वहीं अब अनलॉक-2 में प्रवेश कर चुका INDORE शहर में शासन द्वारा छप्पन दुकान को भी सशर्त अनुमति प्रदान की गई है, जिसके तहत इन दुकानों में ग्राहक को प्रवेश नहीं दिए जाने का नियम तय किया गया है, जिसका मतलब है कि दुकान संचालक सिर्फ पार्सल सुविधा ही ग्राहकों को दे पा रहे हैं। वहीं सशर्त मिली इस अनुमति के बाद छप्पन दुकान व्यापारी एसोसिएशन ने सुरक्षा को लेकर भी खुद से कुछ नियम तय किए हैं, जिसके तहत एसोसिएशन द्वारा छप्पन दुकान के दोनों प्रवेश द्वारों पर थर्मल स्क्रीनिंग गेट लगाए गए हैं, जिनसे होकर ही ग्राहकों को बाजार में प्रवेश करना होगा। इस व्यवस्था को लेकर छप्पन दुकान के व्यापारियों का कहना है कि कोरोना संक्रमण के मद्देनजर यह बदलाव किया जाना अति आवश्यक है, जिसके कारण इन नए उपकरणों का प्रयोग छप्पन दुकान पर किया जा रहा है।
सुरक्षा और शर्तें तो बहुत अच्छी है साहब, उसको तो हमको अपनाना ही पड़ेगा क्योंकि वो सब लोगों के हित में है। दूसरा नंबर व्यापार जैसे अभी पैक करके हमको देना है, यहाँ पे कहीं खा नहीं सकते हैं क्योंकि जैसे हम लोगों को क्या है साहब कि थोड़ी गिराकी जैसे ऑफिस है, बैंक है, इनकी बहुत गिराकी है हमारे पास में थोड़ी सी, तो वो लोग तो आते हैं तो फिर खाएँ कहाँ पे, वो बोले अब हम जाके कहाँ खाएंगे। तो वो जैसे हमारे पास में चालीस हज़ार स्क्वायर फीट जगह है सामने हमारे खुली हुई, तो अगर वो परमिशन दे दे सरकार हमको कि यहाँ पे आप दूरी बना के खाएं तो बहुत सारे लोग खा सकते हैं। यूँ भी कोई ज़्यादा एंट्री हो नहीं रही साहब, कुछ लोगों का पंद्रह परसेंट व्यापार है, कुछ का दस और किसी का बीस परसेंट पे आए हम लोग।
क्या लगता है स्थितियाँ कब तक सामान्य?
इतनी सामान होगी जब सरकार थोड़ा सा इन चीज़ों पर देगी। अब जैसे आप छोले टिकिया ही किसी को खाना तो सड़क पे कहाँ खाएगा, पाव भाजी खाना तो वो खा नहीं सकता है क्योंकि ले जाके कैसे खाएगा वो, कहाँ पे खड़ा होएगा, कोई घर तो है ही नहीं उसके। जैसे बाहर से बहुत सारे लोग आते हैं, भोपाल के बहुत आते हैं, देवास के हैं, उज्जैन के, जैसे लोग आ रहे हैं तो वो तो यहाँ से तो सीधे घर ले जाके खाने से रही है, तो उनको तो खाने की परमिशन, वो बाहर का ही ग्राहक हमारे पास बहुत था, तो वो तो ग्राहकी सब समाप्त हो गई सर हमारी। अभी हम लोगों का तो बीस परसेंट पे आ गया साहब, ये भी बड़ी उपलब्धि ऐसा लग रहा है। नहीं जब शुरू करा था तो छः सात आठ परसेंट पे था, विजय सिंह राठौर, छप्पन दुकान, जानी अड्डा।
भाई हम लोगों ने उसको बाज़ार के लिए एक ऑटो टेम्परेचर स्कैनर लगाया है कि इंडिविजुअल एक एक शॉप को टेम्परेचर के लिए परेशान न होना पड़े। दो गेट बना दें। गेट बनाने का जो लॉजिक था वो इतना ही था कि आगमन और निर्गमन दोनों अलग अलग हो तो जो क्रॉस इन्फेक्शन है उसकी भी कमी हो जाएगी और गेट से निकलने वाला आदमी अपने बॉडी टेम्परेचर को लेके निकलेगा कि उसका बॉडी टेम्परेचर क्या है। स्वयं अगर उसकी सुरक्षा हो गई, उसने देख लिया कि उसका टेम्परेचर क्या है, तो एक एक दुकानदार को टेम्परेचर गन से टेम्परेचर लेने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। सिर्फ उसके पीछे यही एक तर्क था। नहीं नहीं, ये एसोसिएशन ने लगाई है और चार गेट हमने इस तरीके के बनवाए, दो इस तरफ और दो उस तरफ। पहले दो का हम लोग पहले टेस्ट कर लें कि प्रॉपर रिजल्ट आ रहे हैं या नहीं, फिर उसके बाद में दो उस तरफ गेट लगाए जाएंगे।
वर्तमान में इन दुकानों की ग्राहकी केवल 15 से 20 परसेंट तक रह गई है, जिसको लेकर प्रशासन से उनकी मांग है कि जिस मंशा के अनुरूप छप्पन दुकान का कायाकल्प किया गया था, उस मंशा के तहत ग्राहकों को दुकानों के सामने विकसित की बैठने की व्यवस्था को सोशल डिस्टेंसिंग के साथ शुरू किया जाना चाहिए, ताकि ग्राहकों को आने का सिलसिला बढ़े और व्यापार सुचारू रूप से चल सके। Khabar Madhya Pradesh के लिए INDORE से निखिलेश सोलंकी की रिपोर्ट।